आज की कहानी का रशीरशक है गिल्लू लेखिका महादेवी वर्मा सुर महम्मद गुल्रेज नूर सोन जूही में आज एक पीली कली लगी है इसे देखकर अनायासी उस छोटे जीव का इस्मरण हो गया जो इस लता की सगन हरीतीमा में छिपकर बैठता था और मेरे निकट पहुचते ही कंधे पर कूद कर मुझे चौका देता था ताब मुझे कली की खोज रहती थी पर आज उस लगू प्राण की खोज है परंतु वो तो अब तक इस सोन जूही की जड़ में मिट्टी होकर मिल गया होगा कौन जाने स्वन नहीं कली के बहाने वही मुझे चौकाने उपर आ गया हो अचानक एक दिन सवेरे कमरे से बरामदे में आकर मैंने देखा दो कववे एक गमले के चारो और चोचो से चुवा च्ववल जैसे खेल खेल रहे हैं एक काग भुशुन्डी भी विचितर पक्षी है एक साथ समादरित, अनादरित, अतिसम्मानित, अतियवमानित हमारे बिचारे बुर्खे ना गरोड की रूप में आ सकते हैं, ना मयूर के, ना हंस के उन्हें पितर पक्ष में हमसे कुछ पाने के लिए काग बनकर ही अफ्तीर होना पड़ता है इतना ही नहीं हमारे दुरस्त प्रियजनों को भी अपने आने का मधू संदेश इनके करकश स्वर में ही देना पड़ता है दूसरी और हम कववा और काउं काउं करने को अवमानना की अर्थ में ही प्रयूक्त करते हैं मेरे काग पुराल के बिवेचर में अचानक बधा आर पड़ी क्योंकि गमले और दिवार की संधी में छिपे एक छोटे से जीव पर मेरे द्रिष्टी रफग गई निकट जाकर देखा के लहरी का छोटे सा बच्चा है जो संभवता खोसले से गिर पड़ा है और अब कववे जिसमें सुलब आहार खोज रहे हैं काग द्वय की चोचो के दो घाव उस लगू प्राल के लिए बहुत थे अता वो निश्चेश्ट सक गमले से चिप्टा पड़ा था सबने कहा कववे के चोच का घाव लगने के बाद अब ये बच नहीं सकता अता इसे ऐसे ही रहने दिया जावे परंतु मन नहीं माना उसे हौले से उठा कर अपने कमरे में लाई फिर रूई से रक्थ पोच कर खाव उपर पेंसिलिन का मरहम लगाया रूई की पतली बत्ती दूद से बिगो कर जैसे तैसे उसके नन्ने से मूँ में लगाई पर मूँ न खूल सका और दूद की मूदे दोनों और ढूलक गई कई घंटे के उपचार के उपरांत उसके मूँ में एक मूद पानी टपकाया जा सका तीसरे दिन वो इतना अच्छा और आश्वस्त हो गया कि मेरी उंगली अपने दोनों पंजों से पकल कर नीले कांच की मोतियों जैसी आँखों से इधर उधर देखने लगा तीन-चार मास में उसके इसनिक्द रोए चबेदार पूझ और चंचल चमकीली आँखे सबको विस्मित करने लगी हमने उसकी जाती वाचक संग्या को वैक्ती वाचक करूद दे दिया और इस प्रकार हम उसे गिल्लू कहकर बुलाने लगे मैंने फूल रखने की एक हलकी डलिया में रूई बचा कर उसे तार से खिड़की पर लड़का दिया वही दोवर्ष किल्लू का घर रहा वो स्वया मिला कर अपने घर में जूलता और अपनी काच के मनकों सी आँखों से कमरे की भीतर और खिड़की से बाहर ना जाने क्या देखता समझता रहता था परंत उसकी समझदारी और कारकलाब पर सबको आश्यर होता था जब मैं लिखने बैठती तब अपनी और मेरा ध्यान आकर शित करने की उसे इतनी तीवर इच्छा होती थी कि उसने एक अच्छा उपाय खोज निकाला वो मेरे पैर तक आकर सर से परदे पचल जाता और फिर उसी तेजी से उतरता उसका ये दोलने का करम तब तक चलता जब तक मैं उसे पकड़ने के लिए ना उठती कभी मैं गिल्लू का पकल कर एक लंबे लिफाफे में इस प्रकार रख देती कि उसके अगले दो बंजे और सिर्के अतरिक्त सारा लगुगात लिफाफे के भीतर बंद रहता इस अधभूत इस्तिती में कभी-कभी घंटों मेज पर दिवार के साहरे खड़ा रहकर वो अपनी चमकिली आँखों से मेरा कारकलाब देखा करता भूक लगने पर चिक्चे करके मानो वो मुझे सूचना दे देता और काजू या बिस्कुट मिल जाने पर उसी इस्तिती में रिफाफे से बाहर पंजों से पकल कर उसे कुतरता रहता फिर गिल्लू के जीवन का प्रथम बसंत आया नीम चमेली की कंथ मेरे कमरे में हौले हौले आने लगी बाहर की गिलहरियां खिड़के के जाली के पास आकर चिक्चे करके ना जाने क्या कहने लगी गिल्लू को जाली के पास बैटकर अपने बन से बाहर जागते हुए देखकर मुझे लगा कि इसे मुक्त करना आवश्यक है मैंने कीले निकाल कर जाली का एक को ना खोल दिया और इस मार्ग से गिल्लू ने बाहर जाने पर सच मुझी मुक्ती की सांस ली इतने छोटे जीव को घर में पले कुत्ते बिल्लियों से बचाना भी एक समस्या ही थी आवश्यक कागस पत्रों के कारण मेरा बाहर जाने पर कमरा बंध ही रहता है मेरे कॉलेज से लोटने पर जैसे ही कमरा खोला गया और मैंने भीतर पैर रखा वैसा ही गिल्लू अपने जाली के द्वार से भीतर आकर मेरे पैर से सिर और से पैर तक दोड़ लगाने लगा तब से नित्त का करब हो गया मेरे कमरे से बाहर जाने पर गिल्लू भी खिर्की के खुली जाली की राह बाहर चला जाता और दिन भर गिलेरियों के जुन्ड का नेता बना हर डाल पर उचलता कुटता रहता और ठीक चार बजे वो खिड़की से बीता राकर अपने जूले में जूलने लगता मुझे चौकाने के इच्छा उसमें ना जाने कब और कैसे उत्पन हो गई थी कभी फूलदान के फूलों में छुप जाता, कभी पर्दे की चुन्नेट में और कभी सोनजोही की पत्तियों में मेरे पास बहुत से परशुपक्षी हैं और उनका मुझे लगाओ भी कम नहीं है परण तो उनमें से किसी को मेरे साथ मेरी थाली में खाने की हिम्मत हुई है ऐसा मुझे इसमरण नहीं आता गिल्लू इनमें अपवाद था मैं जैसे ही खाने के कमरे में पहुचती वो खिणकी से निकल कर आंगन की दुआर बरामदा पार करके मेज़ पर पहुच जाता और मेरी थाली में बैट जाना चाहता बड़ी कटना ही समयने उसे थाली के पास बैटना सिखाया जहां बैटकर वो मेरी थाली में से एक एक चामल उठा कर बड़ी सफाई से खाता रहता काजू उसका प्रियक हाद दे था और कई दिन काजू ना मिलने पर वो अन्ने खाने के चीज़े या तो लेना बंद कर देता या जूले से नीचे फेग देता था उसी बीच मुझे मोटर दुरगटना में आहात होकर कुछ दिन अस्पताल में रहना पड़ा उन दिनों जब मेरे कमरे का दर्वाजा खोला जाता गिल्लू अपने जूले से उतर कर दौलता फिर किसी दूसरे को देखकर उसी तेजी से अपने घोसले में जा बैटता सब उसे काजू दे आते पर उस्पताल से लोड़ कर जब मैंने उसके जूले के सफाई की तो उसमें काजू भरे मिले जिन से ग्याद होता था कि वो उन दिनों अपना प्रियक हाद कितना कम खाता रहा मेरी अस्वस्तता में वो तक्यों पे सिरहाने बैटकर अपने ननने पंजों से मेरे सिर व बालों को इतने हौले हौले सैलाता रहता कि उसका हटना एक परिचारिका के हटने के समान लगता गर्मियों में जब मैं दुपहर में काम करती रहती तो गिल्लू ना बाहर जाता ना अपने जूले में बैटता उसने मेरे निकट रहने के साथ गर्मी से बचने का एक सरवथा नया उपाय खोज निकाला था वो मेरे पास रखे सुराही पर लेड जाता और इस प्रकास समीब भी रहता और ठंड़क में भी रहता गिल्लैरियों के जीवन की अब्धी दो वर्ष्टे अधिक नहीं होती अधा गिल्लू के जीवन यात्रक अंत आ ही गया दिन भर उसने ना कुछ खाया ना बाहर गया रात में अंत की यात्रा में भी वो अपने जूले सो उतर कर मेरे बिस्तर पर आया और ठंड़े पंजों से मेरी वही उंगली पकड़कर हाथ से चिपक गया जिसे उसने अपने बच्चमन के मरनास्न निस्तिती में पकड़ा था पंजे इतने ठंड़े हो रहते कि मैंने जाकर हीटर जलाया और उसे उश्णता देने का प्रेत्न किया परंतु प्रभात की प्रथम किरण की स्पर्ष के साथ ही वो किसी ओवर जीवन में जागने के लिए सो गया उसका जूला उतार कर रख दिया गया है और खिड़की की जाली बंद कर दी गई है परंतु गिलहरियों की नई पिड़ी जाली की उस पार चिक-चिक करती ही रहती है और सोन जूही पर बसंत आता ही रहता है सोन जूही की लता के नीचे गिल्लू को समादी दी गई है इसलिए भी कि उसे वो लता सबसे अधिक प्रियत थी इसलिए भी कि उस लगू गात का किसी वासंती दिन जूही की पिदाम छोटे फूल में खेल जाने का विश्वास मुझे संतोश देता है